दोस्तों नमस्कार, मैं हूं नीरज और आप देख रहे हैं grow my India YouTube channel. एक बार फिर उपस्थित हूं आपके समक्ष बकरी पालन पर आधारित एक नई वीडियो के साथ। और दोस्तों आज की वीडियो खास करके वैसे लोगों के लिए है जिनके पास जगह की कमी है और पूंजी का अभाव है। अगर आपके पास पैसे की कमी है, कम खर्च में बकरी पालन करना चाहते हैं, या तो फिर आपका आपके पास जगह कमी है उसमें ही आप बकरी पालन करना चाहते हैं, तो आज की वीडियो काफ़ी खास होने वाली है। हमारे साथ फैयाज़ भाई हैं जो भोजपुर ज़िले के सकड्डी गाँव के रहने वाले हैं और लगभग तीस बकरी की फार्मिंग कर रहे हैं और कंप्लीट देसी बकरी की फार्मिंग कर रहे हैं। तो कैसे ये कम खर्च में करते हैं, कैसे कम जगह में करते हैं, सारी जानकारी आपको आज की वीडियो में मिलने वाली है। तो बने रहिएगा दोस्त इस वीडियो के अंत तक। तो चलिए शुरू करते हैं। स्वागत है फैयाज़ भाई एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल पर।
आपका भी स्वागत है सर हमारे बारे पे आने के, और आपके व्यूवर लोगों का भी स्वागत है।
फैयाज़ भाई, बहुत सारे लोग हैं जिनके पास पूंजी का अभाव होता है, जगह का अभाव रहता है, फिर भी वो बकरी पालन करना चाहते हैं। तो कैसे वो करेंगे बकरी पालन, इसके विषय में कुछ जानकारी दीजिए जो आप कर रहे हैं।
तो अगर वो सच में करना चाह रहे हैं सर मन से, तो उनके पास पूंजी हो या ना हो कोई मायने नहीं रखता है, बस वो दिल से लगे इसमें। बकरी ऐसी चीज़ है कि हर छः महीना सात महीना पे बच्चा देती ही देती है, तो उसको बढ़ाते बढ़ाते धीरे धीरे आप कर सकते हैं। तो पूंजी नहीं है तो इकट्ठा पूंजी एक ही बार करने से क्या फ़ायदा, धीरे धीरे आप कर सकते हैं, पर मन होना चाहिए करने का। तो पूंजी मायने नहीं रखता है सर, थोड़ा बहुत मायने रखता है बस।
दृढ़ निश्चय मायने रखता है।
अंतरात्मा मतलब मजबूत हो कि नहीं हम कर सकते हैं, तो पूंजी उतना कोई ख़ास बात नहीं है, पूंजी तो होते रहता है आए दिन।
फैयाज़ भाई, सदियों से हमारे यहाँ, हमारे भारत में, इंडिया में बकरी पालन हो रहा है, सदियों से हो रही है, कोई नया चीज़ तो है नहीं। तो आप भी कोई नया काम कर नहीं रहे, लेकिन एक चीज़ मैं देख रहा हूँ यहाँ पर, एक जगह का आपके पास काफ़ी अभाव है। कम जगह में ही बहुत सारी बकरियों को आप रखे हुए हैं, तो ये कैसे संभव है? क्योंकि सघन पालन जैसे ही होता है तो बकरियों को बीमारियाँ ज़्यादा आती हैं, तो कैसे आप ये कर पाते हैं, कैसे मेंटेन कर पाते हैं?
इसको मेंटेन करने के लिए सर वही थोड़ा सा हमको कष्ट झेलना पड़ता है। जैसे सुबह से सुबह जब चर के आती है सब, उस वक्त से मतलब तीन चार दफ़ा रात को बंद करने के टाइम तक हम उस वहाँ से निकाल के पेशाब करवाते रहते हैं इधर बाहर में। पेशाब करवाने से मतलब उधर पेशाब उशाब नमी नहीं रहती है तो इधर पेशाब करवा देते हैं, उधर नमी नहीं रहती है, तो वही थोड़ा सा कष्ट झेलना पड़ता है हमको।
नमी नहीं रहता है।
तो हम इसी वजह से मतलब छोटा जगह में अपना फार्मिंग चला रहे हैं।
अच्छा, छोटे जगह में फार्मिंग चला रहे हैं, भूमि का भी आपके पास अभाव है, तो फिर और बकरी पालन में जब तक आपके पास हरा चारे का व्यवस्था नहीं हो तब तक सही तरीके से आप नहीं कर पाते हैं, तो उसकी कमी कैसे पूरा करते हैं आप?
भूमि का अभाव है सर, भूमि है नहीं। हरे चारा का व्यवस्था हम चराई पे रख लेते हैं सर, इस वजह से हमारा पूरा हो जाता है। भूमि है नहीं तो चराई पे लेके चल जाते हैं सुबह शाम, सुबह तीन चरते हैं सर।
यानी कि बकरी के साथ आप भी चरते हैं।
क्या करेंगे, अब रखना है करना है तो जाना ही पड़ेगा सर, शर्म लिहाज करने से क्या फ़ायदा।
तो गांव के लोग कुछ बोलते हैं कि नहीं आपको?
गांव के लोग तो बहुत बहुत ऐसी बातें कमेंट करते हैं सर, पर उन उनके बातों पे हम गौर ही नहीं करते हैं, क्योंकि बचपन से चराए हैं तो उतना फ़र्क नहीं पड़ता है, और अब तो इसमें बिजनेस ही हमको करना है।
तो कितने दिन हो गए आपके बकरी पालन में आए हुए?
हमको फरवरी से आए थे सर हम इसमें, फरवरी से मतलब इसमें बिजनेस पर्पस आ गए, नहीं तो ऐसे तो बचपन से देख रहे हैं कि पापा कर रहे हैं, चराने को बोले तो ले गए चराए, घास ले आए, हर चीज़ करते थे।
फरवरी से,
लेकिन अब बिजनेस पर्पस से खुद खुद के कॉन्फिडेंस पे हम फरवरी से आ गए इसमें।
यानी कि फरवरी से कमर्शियल Goat Farming में आप उतर गए हैं। तो परिवार का साथ कितना है आपके ऊपर?
बहुत सहयोग है सर परिवार का, पापा का बहुत इसमें उन्नति है, नहीं तो हम यहाँ तक पहुँचते ही नहीं। पापा बहुत सहयोग करते हैं, हमसे भी ज़्यादा वो करते हैं, क्योंकि हम तो चराई पे लेके चल जाते हैं, लेकिन घर पे जो छोटा जगह की वजह से काम फैल जाता है वो बहुत बहुत फैल जाता है, तो पापा सब ले हाँ।
यानी कि वो भी करने की ज़रूरत पड़ती है, जैसे मैगनी हो गया या तो फिर जो मूत्र वगैरह विसर्जन की।
वो सब पापा कर लेते हैं अपना घर पे, नहीं तो वो थोड़ा सा हम तो घिनेबे करेंगे, लेकिन पापा वो सब मिला के अपना देख लेते हैं, तो पापा का बहुत सहयोग रहा है।
तो
यहाँ तक
बकरी पालन में अगर सफलता आपको हासिल करनी होती है, या बकरी पालन में अगर आपको सफलता हासिल करनी है तो जानकारी काफ़ी ज़रूरी होती है। तो बकरी पालन की जानकारी आपने कहाँ से ली?
बकरी पालन का जानकारी हम sir R C T block Koilwar से लिए थे और ऑनलाइन ट्रेनिंग उमेश कुमार कुशवाहा सर से ले रहे हैं, जो फतुआ के रहने वाले हैं।
तो ट्रेनिंग से पहले बकरी पालन कर रहे थे या ट्रेनिंग के बाद बकरी पालन किए?
हम तो ट्रेनिंग से पहले स्टार्ट कर दिए थे, पर छोटा जगह में घनत्व में हम बकरी रख लिए, ज़्यादा हो गई तीस बत्तीस, हमारा बकरी तैंतालीस चौवालीस के आसपास पहुंची थी सर, तो वो थोड़ा सा मेमना जो था वो दो चार दस हम बेच दिए, तो तीस बत्तीस पे आके अटके।
तो ट्रेनिंग से पहले जो बकरी पालन शुरू किए थे और अब ट्रेनिंग ले लिए हैं तो कुछ अंतर आ रहा है?
तो बहुत अंतर आता है सर, अब अब उतना खास मतलब
अब लग रहा होगा ना कि कुछ गलतियाँ हुई उस समय हुआ करती थी।
हाँ, जैसे हमारा तीन खस्सी बढ़िया किए थे, उसका मोर्टेलिटी हो गया था, तो वो टेटनस हो गया था सर उसको, तो हम काफ़ी दिन से करते थे उसको बढ़िया, तो ऐसा होता नहीं था, तो हम इंजेक्शन नहीं देते थे टेटनस का, वैक्सीन वगैरह का हमको जानकारी नहीं था, तो ऐसे ही हम कर देते थे, वही तुक्काबाजी वाला काम।
कैसे मर्टेलिटी हुआ था?
लेकिन फिर वो टेटनस हो गया तो हम सोचे कि जब घनत्व में रखना है तो थोड़ा बहुत नॉलेज चाहिए, तो नॉलेज चाहिए तो हम ट्रेनिंग ही क्यों ना ले लें, तो पता किया तो आर सी टी में चल रहा था। फिर आर सी टी में सर से, उमेश कुमार कुशवाहा सर से ट्रेनिंग मिला हमको पाँच दिवसीय। उसके बाद से अब उसके बाद ट्रेनिंग लेने के बाद हम तीन खस्सी को बढ़िया किए हैं, कोई मोर्टेलिटी नहीं हुई।
तो जो बधियाकरण किए थे चीरा विधि से किया थे, किए थे फिर?
चीरा विधि से करते हैं सर हम, खुद से चीरा विधि से करते हैं, नया ब्लेड लाते हैं, टिक्चर I P रहता है और टोप टोपी टोपी क्या, हाँ सर।
अच्छा, चीरा विधि से। अच्छा, ये फयाज भाई कौन कौन सी बकरी का आपने चीरा विधि से बधियाकरण किया था?
एक किसको किए थे सर?
कौन से, ये वाली?
हाँ, ये वाली को किए थे।
अच्छा अच्छा,
एक इसको किए थे, एक इसको किए थे, ट्रेनिंग के बाद किए थे। और
अच्छा, ट्रेनिंग के बाद इन दोनों का बधियाकरण हुआ था।
हाँ, तो इसका कोई मोर्टेलिटी नहीं हुआ था। और ट्रेनिंग से पहले ये सब के किए थे तो इसमें क्या एक आध दो हमारा मोर्टेलिटी हो गया था।
अच्छा, तो आप तो बहुत दिन से कर रहे हैं, ट्रेनिंग भी आपने लिया। बकरी के जो मेमने होते हैं, मेल मेमने, उसका जो बधियाकरण होता है कितने उम्र के बाद किया जाता है?
हम्म। वो ब्लैक बंगाल वाला दूध थोड़ा सा कम होता है इन लोग का, तो उसके वजह से आप हम ढाई तीन महीना पे करते हैं।
ढाई तीन महीने कर।
हाँ, जैसे अब अदर नस्ल के सर के हिसाब से सर जो पढ़ाए हैं तो उसमें तो दो महीना दो महीना जाते जाते आपको बधिया कर देना, क्योंकि उसका ग्रोथ जल्दी हो जाता है तो कर देना चाहिए। यही लोग का थोड़ा छोटा रहता है, अब गांव में थोड़ा आदमी हिचकिचाता है कि नहीं अभी उतरा नहीं है, तो कलेजा छोटा होता है इंसान के, बोलता है अभी उतरा है ही नहीं है ढंग से, तू चीरा ही लगाएगा, तो इसी वजह से ढाई ढाई तीन महीना हो जाता है सर।
अच्छा, तो इन लोगों को तैयार कर रहे हैं कुर्बानी के पर्पज़ से।
हाँ, कुर्बानी के पर्पज़ से तैयार कर रहे हैं।
अच्छा, ये बताइए, इतने सारे बकरी है तो अभी तक कितने बकरे या बकरियां आप यहाँ से सेल कर चुके हैं?
हम जब से फरवरी से आए हैं सर, तो उसके बाद उसके बाद एक बकरे को सेल किए थे बकरीद में, चौदह हज़ार का सेल किए थे कुर्बानी में। दो था तो एक कुर्बानी किए थे, एक सेल किए थे। हाँ, और
सेल में कोई दिक्कत आती है कि ना फयाज भाई? बहुत सारे कॉल आते हैं फयाज भाई मेरे पास कि नीरज भाई हम तो बकरी पालन ठीक है हम कर लेते हैं, घनत्व में करेंगे, बहुत ज़्यादा संख्या में करेंगे, अगर बकरी हमारी नहीं बिकेगी तो हम क्या करेंगे?
ऐसा नहीं है सर, बकरी बिकेगी क्यों नहीं, मांस खाना छोड़ देता है आदमी, मांस खइबे करता है, हर जगह मांस खा रहा है आदमी, एक आध दो नहीं खा रहे उसका बात ही अलग है, लेकिन अंठानवे लोग तो खा रहे हैं ना, तो मांस बिकने का मत सोचिए, बिक, बिकेगा ही।
अभी आपके यहाँ कोई तैयार बकरा है कि नहीं?
है ना सर, ये बकरा है मेरा तैयार, कुर्बानी का है।
अच्छा, ये बकरा आपका तैयार है। अच्छा, ये दो दांत में है कि अभी फ़िलहाल?
एक और है सर, हाँ, दो दो दांत में है सर। ये ये चौदह महीना से अब हो गया सर।
कितना उम्र हो गया इसका? ये चौदह महीने का है, यानी कि अगला साल इसकी बिक्री होगी।
हाँ, दो दांत में। हाँ,
वज़न कितना होगा इसका?
वज़न यही सर पच्चीस के प्लस होगा ये।
पच्चीस के प्लस होगा। लेकिन एक और कहाँ पर है?
ये बकरीद जब पार हुआ था उसके बाद से खरीद के लिए।
अच्छा, कितने उम्र में ये खरीदे थे इसको?
ये साल भर का ही था, तो उनके पास उतना कोई खास रख रखाव नहीं था, तो कमज़ोर था, तो उसके बाद हम लिए तो अपना ही।
कितना में खरीदे थे दोनों को?
ये तो हम सात हज़ार में लिया था, ये साढ़े छः हज़ार पे लिया था।
अच्छा अच्छा, तो जो भी बकरी यहाँ पर आप खरीदे हैं, सात महीना पहले फरवरी में आपने शुरुआत किया, तो कहाँ से बकरी लेकर आए थे? गांव देहात से लेकर आए थे, कहीं मेला से लेकर आए थे?
सब गांव देहात से ही है सर, यही अगल बगल से।
अगल बगल से घूम घूम कर लेकर आए होंगे।
हाँ, घूम घूम के लाए थे सर।
तो कितना पैसा लगा होगा उसमें आपको?
उस वक्त हम बीस हज़ार रुपया खर्चा किए थे तीन खस्सी के लिए।
अच्छा अच्छा, और बकरी के लिए?
बकरी के लिए वही आठ दस हज़ार रुपया खर्चा किए थे, बाकी बकरी हमारी पहले से घर पे थी।
अच्छा, तो ये घनत्व में आप रखते हैं फयाज भाई, तो टीकाकरण भी काफ़ी ज़रूरी हो जाता है, तो वैक्सीन देते हैं या नहीं देते हैं?
अभी तो फ़िलहाल नहीं दिए हैं सर, लेकिन अब कोशिश यही है कि अब शेड्यूल बाई शेड्यूल वैक्सीन सब सारा बहुत ज़रूरी है सर।
क्योंकि वैक्सीन तो ज़रूरी है।
और हमारा तो वैसे भी छोटा जगह है, तो जल्दी रोग पकड़ेगा। तो इसी वजह से हमको वैक्सीन अब करके चलना है।
आपने बताया कि वैक्सीन नहीं दिए हैं और शायद इसी वजह से आपने जो पहला बार जो उसका बधियाकरण किया था और बच्चे की मृत्यु हो गई थी, अगर उसकी माँ को आप ई टी प्लस टी का टीका लगा देते तो शायद वो नौबत नहीं आती। तो आइंदा ऐसी गलती आप ना करें, कम से कम चूँकि जो भी है लाइफ आपके पास है तो इसका ब, इसको बचाएं।
नहीं कर
और बहुत ज़्यादा खर्च भाई मेरे होता नहीं है, मुश्किल से पाँच सौ रुपया में टोटल वैक्सीनेशन आपका हो जाएगा एक बकरी का।
हो जाएगा सर वो।
अगर एक वो नुकसान हो जाता है तो सोचिए कितना पैसा आपका बर्बाद हो सकता है।
एक एक नुकसान होने के मतलब कि हम छः महीना पीछे चल गए हैं सर। पाँच छः हज़ार रुपया तो आम बात है, हमारा मोर्टेलिटी हो गया सर।
तो फयाज भाई, आगे की क्या योजना है आपकी?
आगे की योजना इसी को बढ़ाना है सर, पूरा पूरा बढ़िया तरह से करना है इसको काम।
आगे को आप चलिए हमारे दर्शकों को अपने अब्बा से भी मुलाकात करवाइए। स्वागत है सर हमारे यूट्यूब चैनल पर।
खुश हैं।
तो ये बताइए हमारे दर्शकों को कि ये जो फयाज भाई बकरी पालन कर रहे हैं, लगभग फरवरी से ये शुरू किए हैं, तो इनके काम से आप संतुष्ट हैं, खुश हैं?
खुश हैं हम। जी।
तो कितना सपोर्ट आप इनको कर पाते हैं?
पूरा सपोर्ट करते हैं।
तो आगे जब ये आगे बढ़ना चाहते हैं तो आप कितना सपोर्ट कर पाएंगे? कुछ अगर फाइनेंशियल भी इनको ज़रूरत पड़े तो आप कर लेंगे?
हम कर लेंगे।
फैज़ भाई बहुत बहुत धन्यवाद, बेहतरीन जानकारी आपने हमारे दर्शकों को दिया। तो दोस्तों आपने सुना, बेहतर तरीके से बताया अपने फार्मिंग के विषय में, किस तरह से इनका रख रखाव है, सारी जानकारी इन्होंने आपको दिया। तो आज दोस्तों आज की जानकारी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और इस तरह का और भी अपडेट जारी रहेंगे तो बने रहिएगा Grow My India YouTube channel के साथ। तब तक के लिए।